आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूँ सोयाबीन का कोफ्ता। तो ये फ्रेंड्स बनाना आसान है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है, यकीन माने। और एक बार घर पर रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। यहाँ पर मैंने कढ़ाई में पानी डाला है और 200 ग्राम यहाँ पर मैंने सोयाबीन लिया है। तो यहाँ पर पानी में डाल दिया है और इसमें मैंने तीन टमाटर डाला है। यहाँ पर दो मीडियम साइज़ का प्याज को डाला और चार हरा मिर्च का। अगर हरा मिर्च नहीं है तो इसके जगह आप लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। तो इसे ढक्कन से ढक देती हूँ ताकि जल्दी से इसमें उबाल आ जाए। तो यहाँ पर उबाल है जो आ गया है, ढक्कन को हटा दिया है, गैस को बंद कर दिया है। तो इसमें से प्याज, टमाटर, हरा मिर्च को मैं निकाल लेती हूँ और यहाँ पर सोयाबीन को प्लेट में रख दिया है और जार के अंदर डाल दिया है। तो इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालूँगी और इसे दरदरा पीस लूँगी बिल्कुल इस तरह से। ये देखिए, तो इसे एक बर्तन में निकाल लिया है और यहाँ पर दो मैंने बॉयल आलू लिया है, उसे मसल कर इसमें डाल रही हूँ और इसमें दो हरा मिर्च और एक इंच अदरक का टुकड़ा डाला है और इसमें पानी वगैरह कुछ नहीं डालना, इसे भी इस तरह से पीस लेना है। ये देखिए, ऐसी बर्तन में मैं इसे भी डाल देती हूँ। अगर बॉयल आलू नहीं है तो उसके जगह आप कच्चा आलू भी छिलका निकाल कर और पीसेस में काट के डाल सकते हैं। एक कटोरी बेसन डाला है, एक चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच इसमें मैंने लाल मिर्च का पाउडर डाला है और स्वाद अनुसार नमक डाला है। एक चम्मच इसमें खड़ा जीरा डाला है और इसे अच्छे से मिला लेती हूँ। इसमें पानी वगैरह कुछ नहीं डालना है, इसे मसल कर इस तरह से तैयार कर लेना है। ये देखिए, बिल्कुल ये रेडी हो गया है। तो यहाँ पर ढककर साइड में रख दिया है। अब इसका मसाला मैं रेडी कर लेती हूँ। तो जो मैंने बॉयल किया है टमाटर, प्याज, हरा मिर्च, उसे जार में डाल दिया है। और यहाँ पर मैंने खड़ा गरम मसाला लिया था, उसे डाल दिया। आधा मैंने ग्रेवी में डालने के लिए साइड में रख दिया है। थोड़ा सा मैंने नारियल डाला है। नारियल से ग्रेवी जो बनेगा उसका फ्लेवर बहुत ही टेस्टी लगता है। यहाँ पर मैंने पीस के साइड में रख दिया है और मिश्रण को थोड़ा सा हाथ पर लेकर और इस तरह से छोटे-छोटे गोले बना लूँगी। तो ये देखिए, सारे बॉल्स मैंने बना लिए हैं। तेल गरम हो गया है, देखा करके मैंने गरम तेल में डाल दिया है और मीडियम गैस पर इसे उलट पलट कर गोल्डन ब्राउन होने तक मैं फ्राई कर लूँगी। तो दोनों साइड ही अच्छे से फ्राई हो गया है, तो इसे मैं निकाल लेती हूँ और बचा हुआ है जो जिसे सेम तरीके से फ्राई कर लूँगी। तो जो तेल बचा है उसी में मैंने खड़ा गरम मसाला डाला है और इसमें अदरक, लहसुन, हरा मिर्च का पेस्ट डाला है, मिला दिया है।
अब इसमें मैं पिसा हुआ पेस्ट को डाल दी हूँ और इसे भी मिलाकर तीन से चार मिनट तक भूंज लूँगी। तो यहाँ पर तीन से चार मिनट हो गया था। एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डाला है। तो मैंने यहाँ तीखी वाली नहीं डाला है, ये कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर है। तो आधा चम्मच मैंने इसमें जीरा पाउडर डाला, स्वाद अनुसार नमक। यहाँ पर सारे मसाले को मिला दिया है, ऐसे भी दो से तीन मिनट तक भूंज लूँगी। तो यहाँ पर मसाला भुंजा गया है, बिल्कुल तेल छोड़ने लगा है। तो दो गिलास मैंने पानी डाला है। आपको जितना ग्रेवी रखना है उसी के अनुसार आप पानी इसमें डालें। मिला दिया है और ढक्कन से इसे ढक देती हूँ। इसमें बढ़िया सा उबाल आने देती हूँ। तो इसमें उबाल आ गया है। तो अब मैं ऊपर से थोड़ा सा कस्तूरी मेथी डाल रही हूँ। आप चाहते इसमें धनिया पत्ता भी डाल सकते हैं। एक एक करके कोफ्ता को डाल दिया है और मैं गैस को बंद कर दी हूँ और यहाँ पर ये बिल्कुल ही रेडी हो गया है। अब मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। तो एक बार फ्रेंड्स आप घर में इस तरह से कोफ्ता बना कर देखिए, बच्चे बड़े सभी को पसंद आएगा। यकीन मानिए फ्रेंड्स, बहुत ही खाने में टेस्टी है। एक बार मेरे तरीके से घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। हर रोज़ एक अलग अलग रेसिपी ट्राई करते एक बार इस तरह से भी ट्राई करके देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।